आज मैं कहना चाहता हूं वो बुंदेल खंड अब सूखा बुंदेल खंड नहीं हरावरा बुंदेल खंड होगा वो बुंदेल खंड अब गरी बुंदेल खंड नहीं संब्रद साली बुंदेल खंड बनेगा इसे आज मैं इस सदन में एक बात का और उल्ले करना चाहता हूं अखलेश जी भी यहां पर बैठें बुंदेल खंड के छेत्र का मैं सान सदूं मान्य अध्यक्ष महोदय हमारे आज के निता प्रत्पक्ष 2008 में टीकमर्ज लेके एक टिपरिया गाउं की बहन भंजनवाई के घर गए थे अभी वो उधारन दे रहे थे मैं इनसे मिला मैं उनस उसे पूछना चाहता हूं कि जब 2008 में आपकी सरकार थी 2004 तक आपकी सरकार चली वो टिपरिया गाउं की बहन भंजन भाई का इतने सालों में क्या हुआ था आपको याद नहीं होगा लेकिन आज मैं गर्व से कहता हूं उस बहन के सर पर चद देने का काम की से ने किया तो भ जब करीबी और उस युके पर जो अलाप करके आये थे 2014 के बाद मोधी जी की सरकार बनी मोधी जी की सरकार ने बुंदेल खंड के लिए जो देने का काम किया है मैं आज से बज़ट के अंदर मानी प्रधान मंतरी का मानी भृत्त मंत्री का विनन्दन करता हूं अटल जी के वो सपना पूरे का फूरा करने का काम मानी प्रधान मंत्री ने किया है कैन वेत्वा लिंक परियोजना को 44,605 करोड रुपए पिछले बजट में प्रावधान करके जो मानी प्रधान मंत्री मोधी जी ने बुंदेल खंड को दिया आज मैं कहना चाता हूँ वो बुंदेल खंड अब सूका बुंदेल खंड नहीं हरावरा बुंदेल खंड होगा वो बुंदेल खंड अब गरी बुंदेल खंड नहीं संब्रद साली बुंदेल खंड बनेगा